श्री होम्रमेडेज में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि सावन शिवरात्री कब है और इसके महत्र के बारे में और शुभमुरत के बारे में हर साल कुल बार शिवरात्री आती हैं जिनमें से सबसे मुख्य महा शिवरात्री को माना जाता है लेकिन इसके अलावा जो शिवरात्री बहुत स्रद्धा पूर्वक मनाई जाती है वह है सावन की शिवरात्री इस बार सावन के जो शिवरात्री है वा 9 अगस्त 2018 यानी गुरुवार के दिन पढ़ रही है और इस बार बेहद शुब सैयोग भी बन रहा है ऐसे में अगर आप शुब मुरत भगवान शिव का पूजनाचन करते हैं तो भगवान भोलेनाथ आपको जरूरी इचित्फल देते हैं तो चलिए जानते हैं सावन के शिवरात्री के शुब मुरत के बारे में निसित काल में पूजा का मुरत रात्री 12 बचकर 5 मिनट से लेकर 12 बचकर 48 मिनट तक रहेगा यानि कुल अवधी जो है वह पूजा की 43 मिनट की रहेगी वहीं 10 तारिक को सावन शिवरात्री पारन का समय सुबह 5 बचकर 51 मिनट से लेकर दोपहर के 3 बचकर 43 मिनट तक रहेगा अब चली जानते हैं शावन शिवरात्री के महत्व के बारे में और पूजन के बारे में कहा जाता है कि सावन की शिवरात्री मन से केई सभी पापो को धो देती है ऐसे में सावन की शिवरात्री का बड़ा ही महत्व है क्योंकि इसमें वरत रखने वालों के पापों का नाश होता है और कुवारे लोगों को मन्चाहा वरिया वधू मिलती है वही दापंत्य जीवन में भी प्रेम की प्रगाणता बढ़ती है इस दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद मन को पवित्र कर लें घर पर या मंदिर में शिव जी का पूजन करें और शिव जी के साथ माता पारवती और नंदी गाय को पंचामरित जल अरपित करें ऐसा करने के बाद सिवलिंग को भांग धतूरे, पुस्प, कुमकुम, अक्षक्त्र, फल, बिल्व पत्र को एक एक करके शिव मंत्रे के साथ ओव नमस्षिवाय का जाप करते हुए चड़ाएं इससे आप उन्हें जो कुछ भी अरपित करेंगे इससे आपकी पूजा सफल माने जाएगी तो ये थी पूजा विदी अभी के लिए बस इतना ही, अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं